Hello friends, welcome to my channel crack your competition with Anjali. Friends, आज की इस वीडियो में हम लोग फिजिक्स यानी कि भौतिक विज्ञान के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को पढ़ने वाले हैं। फ्रेंड्स, यदि आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी यूजफुल हो सकती है, तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करने से पहले मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है कि यदि आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको इसी तरह की इंपॉर्टेंट वीडियोज मिलती रहें। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, नाभिकीय ऊर्जा प्राप्त करने हेतु आवश्यक है A chromium, B silicon, C uranium, D aluminium. नाभिकीय ऊर्जा प्राप्त करने के लिए क्या आवश्यक है? यूरेनियम आवश्यक है। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शारीरिक कार्यों को करने के लिए किस प्रकार की ऊर्जा का उपयोग किया जाता है? ए विद्युत ऊर्जा, बी सौर ऊर्जा, सी पेशीय ऊर्जा, डी रासायनिक ऊर्जा। तो इसका right answer option number C हो जाएगा, पेशीय ऊर्जा। शारीरिक कार्यों को करने के लिए पेशीय ऊर्जा का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऊर्जा के सभी रूप में अंततः स्रोत किसे माना जाता है? ए कोयला, बी परमाणु, सी जल, डी सूर्य। तो इसका right answer option number D हो जाएगा, सूर्य को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन नवीकरणीय ऊर्जा है? ए कोयला, बी सौर ऊर्जा, सी प्राकृतिक गैस, डी पेट्रोल। तो इसका right answer option number B हो जाएगा, सौर ऊर्जा। नवीकरणीय ऊर्जा कौन सी है? सौर ऊर्जा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी पर ऊर्जा का सबसे विशाल स्रोत है? ए सूर्य, बी लकड़ी, सी चंद्रमा, डी कोयला। तो इसका right answer option number A हो जाएगा, सूर्य। पृथ्वी पर ऊर्जा का सबसे विशाल स्रोत है सूर्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डेनमार्क को कहा जाता है? ए उद्योगों का देश, बी जल विद्युत का देश, सी पवनों का देश, डी खनिज पदार्थों का देश। तो डेनमार्क को क्या कहा जाता है फ्रेंड्स? पवनों का देश कहा जाता है। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सौर सेल बनाने के लिए किस धातु का उपयोग किया जाता है? A steel, B silicon, C अबरख, अबरख पता नहीं क्या है यहाँ पर, डी शीशा। तो इसका right answer option number B हो जाएगा, सिलिकॉन। सौर सेल बनाने के लिए किस धातु का प्रयोग किया जाता है? सिलिकॉन धातु का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सौर सेल और सौर सेल सौर ऊर्जा को किस ऊर्जा में रूपांतरित करते हैं? ए विद्युत ऊर्जा में, बी गतिज ऊर्जा में, सी यांत्रिक ऊर्जा में, डी ताप ऊर्जा में। तो सौर सेल जो है वो सौर ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित कर देते हैं, रूपांतरित कर देते हैं। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसका उपयोग खाना बनाने वाले ईंधन के रूप में नहीं किया जाता है? A LPG, B biogas, C CNG, D कोयला। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C CNG. CNG का उपयोग खाना बनाने वाले ईंधन के रूप में नहीं किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रकाश संश्लेषी अंगक इनमें से कौन है? ए स्टोमेटा, बी जड़, सी हरित लवक, डी पत्ती। तो इसका right answer option number C हो जाएगा हरित लवक। प्रकाश संश्लेषी अंगक हरी लवक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कार्य का मात्रक है A watt, B joule, C newton, D ampere. कार्य का मात्रक फ्रेंड्स जूल होता है। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, प्रकाश वर्ष इकाई है ए समय की, बी द्रव्यमान की, सी दूरी की, डी इनमें से कोई नहीं। प्रकाश वर्ष किसकी इकाई है फ्रेंड्स? दूरी की इकाई है। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, पारसेक इकाई है ए द्रव्यमान की, बी चुंबकीय बल की, सी समय की, डी दूरी की। तो पारसेक किसकी इकाई है फ्रेंड्स? दूरी की इकाई है। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा निम्नलिखित में से समय कौन समय का कौन सा मात्रक नहीं है? ए प्रकाश वर्ष, बी अधिवर्ष, सी चंद्र माह, डी इनमें से कोई नहीं। तो प्रकाश वर्ष जो है वो समय का मात्रक नहीं है। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दाब का मात्रक है A dyne, B joule, C watt, D pascal. दाब का मात्रक फ्रेंड्स पास्कल होता है। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ज्योति तीव्रता का मात्रक है A dioptre, B candela, C newton, D इनमें से कोई नहीं। ज्योति तीव्रता का मात्रक क्या है? कैंडेला। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मात्रकों की अंतर्राष्ट्रीय पद्धति कब लागू की गई? ए 1965 में, बी 1971 में, सी 1991 में, डी 1985 में। तो इसका right answer option number B हो जाएगा सन उन्नीस सौ उनहत्तर इकहत्तर में। किस किस वर्ष में हुई थी फ्रेंड्स? उन्नीस सौ इकहत्तर में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खाद्य ऊर्जा को हम किस इकाई में मापते माप सकते हैं? A joule, B calorie, C erg, D इनमें से कोई नहीं। तो खाद्य ऊर्जा को हम माप सकते हैं कैलोरी में। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, विद्युत मात्रा की इकाई क्या है? A ohm, B volt, C ampere, D watt. तो विद्युत मात्रा की इकाई है friends ampere. Option number C इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एसआई पद्धति में लेंस की शक्ति की इकाई क्या है? A watt, B dioptre, C dioptre, D newton. तो इसका right answer option number C हो जाएगा डायोप्टर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एम्पियर क्या नापने की इकाई है? ए करंट, बी प्रतिरोध, सी पावर, डी वोल्टेज। तो इसका right answer option number A हो जाएगा करंट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन वेक्टर मात्रा है? ए ऊर्जा, बी तापमान, सी बल, डी चाल। तो वेक्टर मात्रा है फ्रेंड्स बल। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन एक सदिश राशि नहीं है? ए वेग, बी संवेग, सी द्रव्यमान, डी कोणीय वेग। तो यहाँ पर सदिश राशि नहीं है पूछा है फ्रेंड्स, तो द्रव्यमान हो जाएगा इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी। वेग, संवेग और कोणीय वेग ये तीनों ही जो है वो सदिश राशि हैं, द्रव्यमान एक अदिश राशि है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अदिश राशि है ए बलाघूर्ण, बी ऊर्जा, सी संवेग, संवेग, डी ये सभी। तो इसमें अदिश राशि कौन सी है फ्रेंड्स? तो अदिश राशि यहाँ पर ऊर्जा है। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सी एक सदिश राशि है? ए दाब, बी ऊर्जा, सी संवेग, डी कार्य। तो संवेग यहाँ पर एक सदिश राशि है। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, पदार्थ के संवेग और वेग के अनुपात में अनुपात से कौन सी भौतिक राशि प्राप्त की जाती है? ए वेग, बी द्रव्यमान, सी कोणीय वेग, डी त्वरण। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी द्रव्यमान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रॉकेट किस के सिद्धांत पर कार्य करता है? ए ऊर्जा संरक्षण, बी बर्नौली प्रमेय, सी संवेग संरक्षण, डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका right answer option number C हो जाएगा संवेग संरक्षण। रॉकेट संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर कार्य करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुरुत्वाकर्षण के सार्वभौमिक नियम का प्रतिपादन किसने किया? A Galileo, B Newton, C Copernicus, D इनमें से कोई नहीं। तो गुरुत्वाकर्षण के सार्वभौमिक नियम का जो प्रतिपादन था वो किया था न्यूटन ने। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, पास्कल इकाई है ए दाब की, बी वर्षा की, सी आर्द्रता की, डी तापमान की। पास्कल किसकी इकाई है? अभी अभी हमने पीछे पढ़ा था, दाब की इकाई है। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, क्यूसेक से क्या मापा जाता है? ए जल के जल का बहाव, बी जल की गहराई, सी जल की मात्रा, डी जल की शुद्धता। तो क्यूसेक से मापा जाता है जल का बहाव। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सबसे अधिक प्रत्यास्थ है? ए गीली मिट्टी, B plastic, C rubber, D steel. तो सबसे अधिक प्रत्यास्थ यहाँ पर क्या है? स्टील। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, वह कौन सा बल है जिसके कारण पिंड धरती के केंद्र की ओर खींचा चला जाता है? ए द्रव्यमान, बी आवेगी बल, सी गुरुत्वाकर्षण, डी संवेग। तो इसका right answer option number C हो जाएगा गुरुत्वाकर्षण बल। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण का कितना भाग चंद्रमा भाग चंद्रमा के गुरुत्वाकर्षण के सबसे नज़दीक है? A one by two, B one by four, C one by six, D one by five. तो इसका right answer option number C हो जाएगा वन बाई सिक्स भाग। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, आर्किमिडीज का नियम निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? ए गुरुत्वाकर्षण का नियम, बी समकोण त्रिभुज का नियम, सी प्लवन का नियम, डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका right answer option number C हो जाएगा प्लवन का नियम। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, श्यानता की इकाई है A poise, B poiseuille, C pascal, D इनमें से कोई नहीं। तो इसका right answer option number A हो जाएगा पॉइज। श्यानता की इकाई क्या है? पॉइज है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, दूध से क्रीम निकालने में कौन सा बल लगता है? ए घर्षण बल, बी अभिकेंद्रीय बल, सी अपकेंद्रीय बल, डी इनमें से कोई नहीं। तो दूध से क्रीम निकालने में अपकेंद्रीय बल का प्रयोग होता है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चाबी भरी घड़ी में कौन सी ऊर्जा होती है? ए स्थितिज ऊर्जा, बी गतिज ऊर्जा, सी संचित ऊर्जा, डी यांत्रिक ऊर्जा। तो इसका right answer option number A हो जाएगा स्थितिज ऊर्जा। चाबी भरी घड़ी में स्थितिज ऊर्जा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्य की ऊर्जा उत्पन्न होती है ए ऑक्सीकरण द्वारा, बी नाभिकीय विखंडन द्वारा, सी आयनन द्वारा, डी नाभिकीय संलयन द्वारा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, नाभिकीय संलयन द्वारा। सूरज की ऊर्जा उत्पन्न होती है नाभिकीय संलयन द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायुमंडल में बादलों के तैरने का कारण है ए दाब, बी घनत्व, सी ताप, डी वेग। तो वायुमंडल में बादलों के तैरने का क्या कारण है फ्रेंड्स? घनत्व। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, वस्तु की मात्रा बदलने पर क्या अपरिवर्तित रहता है? ए रहेगा ए आयतन, बी घनत्व, सी द्रव्यमान, डी भार। तो इसका right answer option number B हो जाएगा घनत्व। वस्तु की मात्रा बदलने पर क्या परिवर्तित रहेगा? घनत्व। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, जल में तैरना न्यूटन की गति के किस नियम के कारण संभव है? ए प्रथम नियम, बी द्वितीय नियम, सी तृतीय नियम, डी ये सभी। तो इसका right answer option number C हो जाएगा तृतीय नियम के कारण। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सी राशि सदिश नहीं है? ए वेग, बी आयतन, सी विस्थापन, डी बल। तो इसका right answer option number B हो जाएगा आयतन। आयतन एक सदिश राशि नहीं है, आयतन क्या है? एक अदिश राशि है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, एंगस्ट्रॉम क्या मापता है? ए तरंगदैर्ध्य, बी आवर्तकाल, सी आवृत्ति, डी समय। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए तरंगदैर्ध्य। एंगस्ट्रॉम क्या नापता है? तरंगदैर्ध्य को नापता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किस वैज्ञानिक ने सर्वप्रथम बर्फ के दो टुकड़ों को आपस में घिसकर पिघला दिया? A Celsius, B Joule, C Davy, D इनमें से कोई नहीं। तो इसका right answer option number C हो जाएगा डेवी ने। डेवी ने डेवी नामक वैज्ञानिक ने सर्वप्रथम बर्फ के दो टुकड़ों को आपस में घिसकर पिघला दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऊष्मा एक प्रकार की ऊर्जा है जिसे कार्य में बदला जा सकता है। इसका प्रत्यक्ष प्रमाण सबसे पहले किसने दिया? A Celsius, B Davy, C Joule, D Rumford. तो इसका right answer option number D हो जाएगा रामफोर्ड ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोहे की सुई पानी की सतह पर तैरती है, इस परिघटना का कारण क्या है? ए श्यानता, बी गुरुत्वीय गुरुत्वीय त्वरण, सी पृष्ठ तनाव, डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका right answer option number C हो जाएगा पृष्ठ तनाव। पृष्ठ तनाव के कारण लोहे की जो सुई है वो पानी की सतह पर तैरती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से किस द्रव का घनत्व सबसे कम है? A mercury, B petrol, C स्वच्छ जल, डी नमकीन जल। तो किस द्रव का घनत्व सबसे कम होगा फ्रेंड्स? पेट्रोल का। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, एक हॉर्स पावर कितने वाट के बराबर होता है? ए चार सौ पचास वाट, बी छः सौ वाट, सी सात सौ चौंतीस वाट, डी सात सौ छियालीस वाट। तो एक हॉर्स पावर बराबर होता है फ्रेंड्स सात सौ छियालीस वाट। ऑप्शन नंबर एक डी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बर्नौली प्रमेय आधारित है। ए ऊर्जा संरक्षण पर, बी संवेग संरक्षण पर, सी आवेश संरक्षण पर, डी इनमें से कोई नहीं। बर्नौली प्रमेय किस पर आधारित है? ऊर्जा संरक्षण पर आधारित है। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बर्फ पर दाब बढ़ने से उसका गलनांक हो क्या होगा? ए घट जाएगा, बी बढ़ जाएगा, सी शून्य हो जाएगा, डी अपरिवर्तित रहेगा। तो बर्फ पर दाब बढ़ाने से उसका जो गलनांक है वो घट जाएगा। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर है। फ्रेंड्स आज की वीडियो में एक मिनट फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है, एम्पियर क्या नापने की इकाई है? तो एम्पियर है करंट मापने की इकाई। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। फ्रेंड्स आज की वीडियो में बस इतना ही। आपको वीडियो कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। यदि आपकी आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि मैं जब भी कोई भी वीडियो अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।